हमारे साथ राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोग गेलोड जी नमस्कार साथियों राउल जी का स्वागत है हमारे साथ राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोग गेलोड जी चात्यस गड़ के मुख्यमंत्री उपेश बगेल जी हलो डॉक्टर अभिशेक सिंग भी और हमारे संगटन के महामंत्री केसी विने गुपाल जी मुझूद हैं मैं राहुल जी से गुजारिश करूँगा वो पहले आपको संबोधित करेंगे बाद में आपका सवाल जवाब लेंगे राहुल जी नमस्कार मैंने आप सब से काफी बार बोला है कि हिंदुस्तान में लोक तंत्र पर आक्रमन हो रहा है और इसका हम को हर रोज नए नए उधारन मिल रहे हैं सवाल मैंने एक ही पूछा था फाउंडेशन पर जाता हूँ अदानी जी की शेल कंपनीज है अदानी जी की शेल कंपनीज है उसमें बीस हजार करोड रुपया किसी ने इन्वेस्ट किया अदानी जी का पैसा नहीं है का पैसा नहीं है अदानी जी का इंफरस्ट्रक्चर बिजनिस है पैसा किसी और का है सवाल ये है ये जो बीस हजार करोड रुपय है ये किसके है ये सवाल मैंने पूछा मैंने परल्लمن्ट हा।स में प्रूफ देखे जो मीडिया रिपौर्ट से मैंने निकिला अदानी जी और नरेंदर मोदी जी के रिष्टे के बारे में डीटेल में बोला रिष्टा नया नहीं है रिष्टा पुराना है जब नरेंद्र मोदी जी गुजरात के सीम बने थे तब से रिष्टा है और उसके बहुत सारे पबलिक प्रूफ्स है हवाई जहाज में मैंने फोटो दिखाई नरेंद्र मोदी जी बड़े कमफर्ट में बैठे हुए थे अपने दोस्त अपने मित्र के साथ पार्लिमंट में मैंने दिखाई ये सवाल मैंने पूछा फिर मेरी स्पीच को एक्सपंज किया गया मैंने स्पीकर को डीटेल चिट्थी लिखी पॉइंट बाइपॉइंट कि मैंने कहा कि एरपोर्ट्स अदानी जी को रूल बदल के दिये गए है ये लीजिए रूल की कॉपी उसको बदला गया है चिट्थी लिखी कोई फरक नहीं पड़ा फिर मेरे बारे में मंत्रियों ने पार्लमेंट में जूट बोला बोला कि मैंने विदेशी ताकतों से मदद मांगी मैंने ऐसी कोई बात नहीं किये मैंने कहा स्पीकर से मैंने जाके कहा स्पीकर सर पार्लमेंट का नियम है कि अगर किसी मेंबर पर कोई कोई एक्यूदेशन लगाता है तो उस मेंबर को जवाब देने का हक होता है मैंने एक चिप्थी लिखी उस चिप्थी का जवाब नहीं आया दूसरी चिप्थी लिखी उस चिप्थी का जवाब नहीं आया फिर मैं स्पीकर के चेंबर में गया मैंने speaker sir से कहा speaker sir ये कानून है ये rule है इन्होंने जूटा अरूप लगाया है मुझे आप बोलने क्यूं नहीं दे रहे हैं speaker sir मुसकुराते हैं कहतें मैं नहीं कर सकता और फिर उसके बाद आपने समने रेखा क्या हुआ सवाल पूछना मैं बंद नहीं करूँगा नरेंदर मोदी जी का अधानी के साथ क्या रिष्टा है और बीस हजार करोड रुपे किस के हैं मैं पूछता जाओंगा मुझे कोई डर नहीं लगता इन लोगों से और अगर ये सोचें कि मुझे डिस्क्वालिफाई करके धमका के जेल में डालके मुझे बंद कर सकते नहीं मेरी वो हिस्ट्री नहीं है मैं हिंदुस्तान के लोगतंत्र के लिए लड़ रहा हूँ और मैं हिंदुस्तान के लोग तंत्र के लिए लड़ता रहूंगा किसी चीज से नहीं ड़ता हूँ यह सचाहिए अब आप सवाल पूछे एक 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 प्रीस हमोई I'll say it in English also I'll say it in English also the question begins few weeks back in Parliament where I asked the Prime Minister a very specific set of questions question number one 20,000 crore rupees or 3 billion dollars are in shell companies owned by Mr. Adani Mr. Adani could not have generated this money he's an infrastructure business where did this money come from whose money is it that was the first question whose shell companies are there these companies are working in the defense field why does nobody know whose money this is there is a Chinese national involved in this why is nobody asking the question who is this Chinese national that was the first question second question was set of questions with proof what is the Prime Minister's relationship with Mr. Adani I showed a picture of Mr. of the Prime Minister and Mr. Adani's plane relaxing I gave documentation about the defense industry about the airports about statements made in Sri Lanka about statements made in Bangladesh pictures of Mr. Narendra Modi sitting with the state bank chairman in Australia and I put this proof on the table immediately after that the BJP started its work my speech was expunged I wrote a letter to the speaker with a detailed explanation on the defense industry on the airports with press clippings supporting documents legal documents and said this is the supporting foundation of my speech I have not made this speech I have not invented this this is detailed research here it is nothing happened nothing was revoked my speech today is not part of the record of parliament the same by the way was done with Mr. Karge after that BJP ministers lied about me in parliament they made the statement to distract from the Adani issue the whole game disqualification and all these statements are to distract from the central question whose money is it 20,000 crores whose is it kiska hai ye that's the main question the whole thing is to distract so they said that I have asked foreign forces to help India most ridiculous statement I have never made such a statement you can look at all the conversations I had in the United Kingdom not one such statement was made in fact I said this is India's problem India has to resolve this problem a minister lies on the floor of the house I wrote to the speaker and I said speaker sir it is my right as a member of parliament when somebody makes an accusation to state my position please let me state my position the first letter is not answered I then write a second letter with more details saying the names and what was said still no answer I then go to the speaker's chamber and I say speaker sir what is going on we live in a democracy you are the defender of that democracy why are you not letting me make my statement the speaker smiles and says I cannot do that come and have a cup of tea with me right so this is the whole drama that is being orchestrated to defend the prime minister from the simple question whose 20,000 crore rupees whose 3 billion dollars went to Mr. Adhani's shell companies Raul Ji Raul Ji I am very proud of you my question is that you are by the way sorry I just need to finish that I left out a part look I am here defending the democratic voice of the Indian people I will continue to do that I am not scared of these threats of these disqualifications of these allegations of these prison sentences I don't care I am not scared of them okay these people don't understand me yet I am not scared of them they are used to everybody being scared of them I am not scared of them right and I will continue to ask the question what is the prime minister's relationship with Mr. Adhani it is an old relationship it is a relationship that began when he was chief minister of Gujarat Mr. Adhani constructed the idea of resurgent Gujarat organized all that this is a partnership it is a close partnership I am going to keep asking that question Rahul Rahul Annciller Anwar Anwar Say Since theange what was intended for the the first partisan parties & support from media इंडिया से मिलती थी बाकी इंस्टिटूशन से मिलती थी वो नहीं मिलती है तो opposition की parties को एकी रास्ता है जनता के बीच में जाने का सर भारती जन्ता पार्टी ने आप पर OBC समुदाय के अपमान का आरूप लगाया है इस पर आप क्या जवाब देना चाहेंगे भारती जन्ता पार्टी मैं पिछले भारत जोड़ो यात्रा में आप मेरी कोई भी स्पीच देख लीजे मैं वहां कह रहा हूँ सब समाज एक हैं सब को एक साथ चलना चाहिए भाई चारा होना चाहिए नफरत नहीं होनी चाहिए हिंसा नहीं होनी चाहिए तो मेरी पोजिशन बिल्कुल क्लियर है ये OBC का मामला नहीं है ये नरेंद्र मोदी जी और अदानी जी के रिष्टे का मामला है 20,000 करोड रुपए जो अदानी जी को पगानी कहां से मिले उसके बारे में मैं सवाल पूछ रहा हूँ और उसका जवाब चाहिए BJP दियान को भड़काने की कोशिश करती है कभी OBC की बात करेगी कभी विदेश की बात करेगी कभी कुछ और बात करेगी कभी डिस्क्वालिफिकेशन की बात करेगी मगर सवाल यह है 20,000 करोड रुपए 3,000,000,000 किसका था संजय मिश्र और वो अदानी का पैसा नहीं हो सकता संजय मिश्र आपने कहा आप धरते नहीं है लेकिन स्टेट के टार्गेट पे है और स्टेट आपके खिलाफ है पूरी स्टेट पूरी मसीनरी आपके खिलाफ है ऐसे में आपके सामने चैलेंजर बहुत बड़ा है तो रास्ता क्या है रमनीती क्या है देगे वह या चाहिए स्केट हो चाहिए कुछ भी हो मैं सचाई को देखता हूँ मुझे और किसी चीज में इंटरेस्ट नहीं है मैं सचाई बोलता हूँ राजनेती में ये फैशनल बात नहीं है मगर ये बात मेरे खून में है मैं और कोई रास्ता निकाली नहीं सकता हूँ तो मेरा काम ये है ये मेरी तपस्या है जीवन की तपस्या है उसको मैं करता जाओंगा चाहिए मुझे डिस्कॉलिफाइए करें मारे पीटे जेल में डाले मुझे कोई फर्व नहीं करता मुझे अपनी तपस्या करनी है इस देश ने मुझे सब कुछ दिया है शान्त हो जाईए इस देश ने मुझे सब कुछ दिया है प्यार दिया है इसलिए मैं ये करता हूँ सुप्रिया राउल सर बीजेपी के जो लीडर्स आप पर अटाक कर रहे है उस पर आप क्या कहेंगे और इसके लावा वाइनाड वहां पर जब से ख़बर गई है वहां पर लोग बहुत डिस्विलीफ में हैं प्रोटेस्ट भी रप्ट हो रहा है आप अपनी कॉंस्टिवेंस तो मैंने सोचा कि मैं वाइनाड के लोगों के लिए अपनी एक चित्थी लिखून के लिए कि मेरे दिल में उनके लिए क्या है तो वो तो मैं रिजॉल्व कर दूँँगा उनका देखिए बीजेपी के नेताओं का काम यही है देखिए वो सब नरेंदर मोधी जी से डरते हैं कानन आप जानते हो नरेंदर मोधी जी ने कहा कि देखिए ध्यान अटाना है वो सब जानते हैं अधानी जी और नरेंदर मोधी जी कर रिस्ता सारे के सारे जानते हैं क्य प्रदान मंत्री के इशारे पर हो रहा है लेकिन बीजेपी कह रही है कि कानून ने अपना काम किया है तो जो ये दलील है कि कानून ने आपको सजा दी है और उसी की वज़े से आपका निलंबन भी हुआ है इस पर आप क्या करेंगे कि लिगल लीगल मैटर है मैं हिंदुस्तान के लीगल सिस्टम को रिस्पेक्ट करता हूं मैं लीगल मैटर पर इस प्रेस कॉंफ्रेंस पर बात व्लिएबेटेबेटेटेटेसे सब्सक्राइ्टेटे से रालिए आजिर से तरहा हूआ है right I've seen it in his eyes so he's terrified of the next speech that is going to come and they don't want that speech to be in Parliament that's the issue that is why first the distraction now the disqualification please don't be confused about this matter there is a there is a deep relationship between Narendra Modi ji and mr. Adani there is there is a question 20,000 crore rupees have suddenly arrived in mr. Adani shell companies where is this money come from whose money is it it is some of these companies are defense companies why is the defense ministry not asking this question why is the defense ministry not asking the question but please explain to us whose money is this that is being spent on our drone development that is being spent on our missile development that is being spent on our ordinance production why is the defense ministry not asking this question I'm injury manjari banjari please a great take with banjari are I'm going to move on your I'm going to make a lot of the Congress to I'm going to make a lot of I'm going to make a lot of रंजीता रंजीता जिस बयाम को लेकर आपको ये सजा सुनाई गई है क्या आपको लगता है आपको अफसूस है उस बयाम को लेकर क्या कहेंगे उस बयाम पर अब देखिए अब ये लीगल डिस्कウशन है उस पर मैं टिपनी नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि ये कॉर्ट में मामला है मगर मैं मैं जो भी सवाल उठाता हूं वो सोच समझ के उठाता हूं आजी निरज राहुल जी अभी कुछी दिन पहले लक्षद्वीब के सांसर मुहम्मद हैजल के सदस्ता गई थी और बार में हाई कोट नहीं स्टे कर दिया था अभी उनकी मेंबर से री इंस्टे नहीं हुई है अभी उनकी सदस्ता री इंस्टे नहीं है लेकिन चुनाव आयगने चुनाव की घोसना करने के बाद उसे रोक दिया था अगर उपरी अदालत से आपको इस्टे मिलता है तो आपको उमीद है कि लोग सभाई स्पीकर भी है चाहे मुझे सदस्यता मिले ना मिले मैं अपना काम करूंगा अगर यह मुझे पर्मेंडल्टी डिस्क्वालिफाइ कर दें तो भी मैं अपना काम करूंगा अगर मैं मुझे री इंस्टेट कर दें तो भी मैं अपना काम करूंगा मुझे कोई पढ़नी पढ़ता मैं पार इस नॉट अप टू मी इट अप टू कॉंग्रेस प्रेजिदेंट कौन जाएंगे राहूल जी राहूल जी मेरा सवाख आपके हाँ बैठे हैं दोनों मुख्यमंत्रियों का अभी अडानी जी से रिस्ता है उनके साथ लें देन का मामला इस का दे का मामला है अगर बात निकली कि हमारे चीफ मिनिस्टर का पैसा है तो इनको जेल में डाल दीजिए अगर बात निकली तो किजी और का पैसा है तो उसको जेल में डालिए हाँ सिदर्थ सर राहूल सर मैडम मैडम आप लोग तंतर लोगों समझे ये जो पैनिक रियाक्शन इन्होंने किया है नरेंद्र मोदी जी ने इससे सबसे जादा सबसे जादा फाइदा मिलेगा विपाश्क शो ये इन्होंने हमें हात्यार पकड़ा दिया है ये आप बात समझे ये ये मोदी जी पैनिक में आ गए कि बात निकली है